आज का जो विषय परमेश्वर ने मुझे दिया है वो है प्रार्थना से संबंधित। प्रार्थना करना नहीं, कैसे करना, कब करना है, हमें प्रार्थना में क्या मांगना है और कैसे मांगना है। ये दो चीजें अगर आपको समझ में आ गई तो आपकी बहुत सी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। इसीलिए ईशु मसीह से उसके चेलों ने कहा कि हमें प्रार्थना करना सिखा। आमीन। चेलों ने ईशु मसीह से कहा कि हमें प्रार्थना करना सिखा। आज मैं उसी प्रार्थना को जो ईशु मसीह ने अपने चेलों को सिखाया था, मैं अच्छी तरीके से एक एक शब्द के साथ आपको डिफाइन करूंगा। एक एक शब्द को आपको बताऊंगा कि वो है क्या, क्यों कहा था और क्या जो बताई थी उन्होंने प्रार्थना, उसका मतलब क्या है। क्योंकि जब तक हम समझ के प्रार्थना नहीं करेंगे तब तक कोई फायदा नहीं होगा। आप समझ के चर्च आएंगे, आप चर्च क्यों आ रहे हैं, आप यहां क्यों बैठे हैं, आप क्या लेने आए हैं, आपका नजरिया क्या है, आप इसको क्या समझते हैं, आपके नजर में इसकी क्या कीमत है। Praise the Lord. ये सारी चीजें आपको उन्नति की ओर लेके जाएंगी जब आप सोच के करेंगे। दस लोग चर्च जा रहे हैं, हम भी चर्च जा रहे हैं, कोई फायदा नहीं है। हम किससे मिलने जा रहे हैं? चर्च है क्या? चर्च हमें किससे जोड़ता है? हम उस देह से जुड़ जाते हैं चर्च में आकर जो यीशु है। और Bible कहती है वो देह हमें सुरक्षा देती है, हमें आशीष देती है और हमारी हर जरूरतों को पूरा करती है वो देह। Praise the Lord, hallelujah. जो मुझ में बना रहेगा, यूहन्ना पंद्रह का चार क्या कहता है यूहन्ना कि जो मुझ में बना रहेगा, मैं एक डाली हूं। जिस तरीके से एक पेड़ में डाली बनी रहती है, मुझे बनना है, मुझे उसमें जुड़ना है, तभी मैं फल ला पाऊंगा। अगर एक डाली पेड़ के संग नहीं जुड़ी होगी, आप फल नहीं ला पाएंगे। Praise the Lord. कोई डाली काम करती है? हेलो, कोई डाली काम करती है? नहीं। कौन काम करता है? जड़। जड़। डाली का काम क्या है? जुड़ना।
अब आप परमेश्वर से कितना जुड़े हुए हैं उस पर डिपेंड करती है आपकी सफलता, उस पर डिपेंड करता है आपका फल लाना। इसलिए कई मसीहों के जीवन में फल अद्भुत तरीके से आते हैं और कई मसीहों के जीवन में जो फल हैं, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, वो नहीं आते हैं, देर हो जाती है। आप समझ रहे हैं? कई मसीहों के जीवन में आप देखते होंगे फल नहीं आते, कई मिनिस्टर्स में फल नहीं आते, कई पास्टर्स के उसमें फल नहीं आते। क्यों नहीं आते? क्योंकि आप जुड़े नहीं हैं। आज मैं आपको बताऊंगा ये प्रार्थना के द्वारा आप कैसे जुड़ सकते हैं। प्रार्थना क्या है? परमेश्वर के संग जुड़ना। प्रार्थना हमें सिखाती है कि हम किस तरीके से जुड़ते हैं। प्रार्थना हमें सिखाती है कि हमारा रिश्ता क्या है। प्रार्थना हमें बताती है कि हम किस तरीके से परमेश्वर को पुकारें, हम क्या दर्जा दें उसे, हम कैसे मांगें, हमारा दिल उस समय कैसा होना चाहिए। हेलो, तो प्रार्थना हमें बताती है। तो आज विश्वास करिए और अपने कॉपी पेन ले लीजिए और जो जो मैं बताता हूं उसको ध्यान से लिखिए, समझने की कोशिश करिए। हालेलुया। लूका ग्यारह, लूका ग्यारह एक से हम पढ़ने पढ़ेंगे। Praise the Lord. हमारी बहन पढ़ेंगी, उसके बाद उसमें समझने की कोशिश करिए आप। जैसा मैंने आपको बताया है कि ईशु मसीह ने जो कहा है प्रार्थना के बारे में, उसकी एक एक चीज को मैं आपको बताना चाहता हूं, एक एक शब्द को। परमेश्वर ने जो मुझे प्रकाशन दिया है, आपका जीवन बदल जाएगा। Hallelujah, प्रेज द लॉर्ड। बोलिए बेटा, यूहन्ना या सॉरी लूका ग्यारह एक से।
वह किसी जगह प्रार्थना कर रहा था।
ईशु मसीह किसी जगह प्रार्थना कर रहा था। देखिए, ईशु मसीह कौन था? मनुष्य का पुत्र। लेकिन परमेश्वर का पुत्र धरती पर मनुष्य का पुत्र बनकर रहा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। धरती पर रहते हुए उसने अपना जीवन प्रार्थना से बिताया। क्यों बिताया? प्रेज द लॉर्ड। निर्दोष था, निष्पापी था, निष्कलंक था, परमेश्वर का सामर्थ था, पवित्र आत्मा से भरपूर था, परमेश्वर परमेश्वर पवित्र आत्मा का सामर्थ ईशु मसीह के अंदर था, लेकिन फिर भी वो प्रार्थना करता रहता था। ईशु मसीह का जीवन प्रार्थना का जीवन था। आगे बढ़िए।
जब वह प्रार्थना कर चुका तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे प्रभु, जैसे यूहन्ना ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखाया, वैसे ही हमें भी तू सिखा दे।
हाँ हाँ, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया।
क्या कर रहा था ईशु मसीह? प्रार्थना कर रहा था। हालेलुया। और जब चेलों ने देखा कि ईशु मसीह मेरा गुरु, मेरा प्रभु प्रार्थना कर रहा है, तो उसने कहा हमें प्रार्थना करना सिखा। Praise the Lord. मेरे भाई, कई बहनें, कई परिवार ऐसे हैं जो आप कहते हैं कि आपके बच्चे आपकी सुनते नहीं हैं, चर्च नहीं आते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगाते हैं। कहते हैं कि नहीं कहते? आपने अपने घर का माहौल कैसे बनाया हुआ है? क्या आपके घर का माहौल प्रार्थना का है? ईशु मसीह से उसके चेले क्यों पूछ रहे थे? क्योंकि वो देख रहे थे कि उनका गुरु प्रार्थना कर रहा है। आपके बच्चे आपसे कब पूछेंगे मुझे प्रार्थना करना सिखा? आपके बच्चों में प्रार्थना का जीवन कैसे आएगा? जब वो आपको देखेंगे प्रार्थना करते हुए, जब वो आपको घुटने पे भी देखेंगे कि नहीं, चाहे पिता हो चाहे मां हो, काम पचास है, आप घुटने पे आएंगे, वो आपका बच्चा देखेगा कि मेरे पापा यार प्रार्थना करते हैं। एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीसरे दिन, चौथे दिन उसके अंदर एहसास पैदा होगा। वो जो देख रहा है। हमें अपने जीवन को प्रार्थना का जीवन बनाना है। हमें अपने घर के एटमॉस्फेयर को प्रार्थना का बनाना है। वातावरण प्रार्थना का होना चाहिए। आपको डर है कि आपका बच्चा कहीं जा रहा है, कहीं बुरी संगति में है, प्रार्थना करिए। आप प्रार्थना ही आपके घर की नेगेटिविटी, जो नकारात्मक विचार हैं, जो शैतानी चीजें हैं जो आपके घर में आ रही हैं, सब निकल जाएंगी। घुटिए, घुटने टेकिए, प्रार्थना करिए, स्तुति करिए, आराधना करिए। बहुत समय है आपके पास। ये सब झूठ बात है कि मेरे पास समय नहीं है, गलत है। तो ईशु मसीह जब प्रार्थना कर रहे थे तो चेलों ने पूछा हमें प्रार्थना करना सिखा। अब देखिए ईशु मसीह क्या बोलते हैं, बोलिए बेटा।
उसने उनसे कहा, जब तुम प्रार्थना करो तो कहो, हे पिता, तेरा नाम पवित्र माना जाए।
हाँ, हाँ, हे मैन, जब तुम प्रार्थना करो तो कहो हे पिता। तो सबसे पहली प्रार्थना के में हमें उसको पिता का रिश्ता बांधना है। हम जिससे प्रार्थना कर रहे हैं, प्रेज द लॉर्ड, ये वचन क्या बताता है? वो कौन है? हमारा पिता। प्रेज द लॉर्ड, ध्यान दीजिए इस वचन को। हे पिता तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए। प्रेज द लॉर्ड। क्या बताता है वचन? कि तेरा नाम पवित्र माना जाए। क्यों माना जाए? क्योंकि तेरी पवित्रता की इस संसार में जरूरत है।
और भी उससे बड़ी बात क्या है कि परमेश्वर ईशु मसीह अपने चेलों को जो प्रार्थना सिखा रहा है और वो कह रहा है कि पिता तेरा नाम पवित्र माना जाए, यानी कि यीशु बता रहा है कि तुम उस पवित्रता की शक्ति को समझो, तुम पवित्रता के आशीष को समझो। पवित्रता है क्या? अगर आप कहते हैं कि परमेश्वर तेरा नाम पवित्र माना जाए, तो क्या आपके जीवन में उसका नाम पवित्र है? हेलो, कि आप उसके नाम को पवित्र मानते हैं? तभी तो आप कह रहे हैं कि उसका नाम पवित्र माना जाए। जब आप कह रहे हैं कि उसका नाम पवित्र माना जाए, इसका मतलब आप पवित्रता की शक्ति को समझते हैं कि पवित्र रहना कितना जरूरी है। अगर हमारा जीवन पवित्रता के साथ नहीं जुड़ा हुआ है, अगर हम पवित्रता के साथ नहीं हैं, अगर हमारे जीवन में पवित्रता नहीं है, तो हम कैसे प्रार्थना कर सकते हैं कि तेरा नाम पवित्र माना जाए? आप लोग समझ रहे हैं? Praise the Lord. पवित्रता एक ऐसी शक्ति है जो आपको सिद्ध करती है, जो आपकी बुद्धि खोलती है, जो आपको सामर्थ्य देती है। इसलिए यीशु कहता है तेरा नाम पवित्र माना जाए, क्योंकि पवित्रता की ही इस धरती को जरूरत है, क्योंकि ये धरती पूरी तरीके से अंधकार से भरी हुई है। Praise the Lord. ये धरती पूरी तरीके से अंधकार से भरी हुई है। इसलिए इस धरती पर अगर चाहिए तो क्या चाहिए? तेरी ज्योति, तेरी पवित्रता। Praise the Lord. और अगर इस धरती पर पवित्रता चाहिए मेरे भाई, तो इस जीवन में भी पवित्रता चाहिए मेरे भाई। बहुत जरूरी है। ये प्रार्थना हमें बताती है कि हमें पवित्र जीवन जीना है और हमें पवित्र जीवन ही जीना है। हमारे जीवन जीने में कहीं कोई खोट नहीं होना चाहिए, कहीं कोई गलत भावना नहीं होनी चाहिए, कहीं कोई अंधकार नहीं होना चाहिए। हमारे संबंधों में पवित्रता होनी चाहिए। तेरा नाम पवित्र माना जाए। प्रार्थना करो तो कहो हे पिता तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए। आगे,
हमारी दिन भर की रोटी हर दिन हमें दिया कर।
हमारी दिन भर की रोटी हमें रोज दिया कर। Praise the Lord. देखिए उसने क्या कहा मांगने के लिए? दिन भर की रोटी, हमारी दिन भर की रोटी हमें दिया कर। आपको पता है परमेश्वर ने इजरायलियों को 40 साल तक मन्ना दिया, 40 साल तक मन्ना दिया। और कितने इजरायली थे आपको पता है? तकरीबन 25 लाख। 25 लाख इजरायली थे जिनको गुलामी की जिंदगी से निकालकर परमेश्वर आजादी के ओर लेकर गया, कनान देश लेकर जाने वाला था। और 40 साल सीनै जंगल में उन्होंने बिताए। Praise the Lord. और परमेश्वर ने 40 साल तक 25 लाख लोगों को मन्ना दिया, एक ही मन्ना दिया, एक ही स्वाद सबके लिए, एक ही स्वाद। आप सबका स्वाद अलग है। कभी सोचा है आपने? कभी सोचा है एक सा मन्ना सबको क्यों दिया? एक सा मन्ना, क्योंकि हम परमेश्वर चाहता है ताकि हम एक मन और एक दृष्टिकोण के साथ रहें। हमारी जो मनस्थिति है ना, हमारी मनस्थिति बिखर जाती है। कुछ पल के लिए हम यहाँ चले जाते हैं, कुछ पल के लिए अपने धंधे में, कुछ पल के लिए अपने पुराने विचारों में, कुछ पल के लिए अपने रिश्तों में चले जाते हैं। कहीं कहीं हमारा जो चेंज है ना, ट्रैक चेंज होता रहता है। हम एक ट्रैक पे नहीं रहते। इसलिए शैतान हमारे जीवन में काम करता है। आप 5 मिनट में 50 चीजें सोच लेंगे। शादी, शादी के बाद क्या था, शादी से पहले क्या था, बच्चे होने से पहले क्या था, बच्चे के बाद क्या था। शैतान आपको 50 जगह घुमा के लेकर आ जाएगा 5 मिनट में और आपको डिस्टर्ब कर देगा, आपकी मन, मन की शांति खो देगा, क्योंकि आपका ट्रैक डिस्ट्रैक्ट हो रहा है। परमेश्वर चाहता है एक, एक मन के साथ। आदम को नहीं कहा था परमेश्वर ने कि विभिन्न प्रकृति से, उत्पत्ति का 1 का 29 पढ़िए, जेनेसिस 1 का 29।
फिर परमेश्वर ने उनसे कहा, सुनो, जितने बीज वाले छोटे छोटे पेड़ सारी पृथ्वी के ऊपर है और जितने वृक्षों में बीज वाले फल होते हैं, वे सब मैंने तुमको दिए हैं, वे तुम्हारे भोजन के लिए है।
हाँ हाँ, आमीन। आदम एक इंसान को परमेश्वर ने डिफरेंट तरीके के फल दिए। समझने की कोशिश करिए, ध्यान से मुझे देखिए, ध्यान से एक एक शब्द को समझिए, आपके जीवन में परमेश्वर काम करेगा। आदम जो कि एक इंसान था, वचन क्या कहता है कि आदम को परमेश्वर ने विभिन्न प्रकार के फल दिए, विभिन्न प्रकार की सब्जियां दी। लिखा हुआ है? हेलो, हाँ के ना?
हालेलुया। एक इंसान को, एक आदम को हजार वैरायटी दे दी परमेश्वर ने, जिसमें बीज है जो अपने आप फलेंगे, और डिफरेंट फल हैं, डिफरेंट सब्जियां हैं, हजार तरीके की। प्रेज द लॉर्ड। एक आदमी को। लेकिन जब वो इजरायलियों को लेकर आया तो 25 लाख लोगों को एक ही मन्ना खिलाया उसने, एक ही स्वाद, एक ही स्वाद सबको 40 साल तक। जानते हैं क्यों? क्योंकि दासत्व के जीवन में उनका स्वाद बदल गया था, उनकी मनोस्थिति बदल गई थी, उनका नजरिया बदल गया था। आप जब संसार में थे आपका नजरिया बदल गया था, आप संसार को अलग-अलग नजरिए से देखते थे। आप समझने की कोशिश करिए। प्रेज द लॉर्ड। परमेश्वर क्या चाहता है? एक मन एक दृष्टिकोण के संग हम जीवन को बिताएं और हमारे एक मन में यीशु रहे और हमारे दृष्टिकोण में हमारी वो आशा रहे कि हमें यीशु तक पहुंचना है और वही हमारा लक्ष्य है, वही हमारी मंजिल है। जिस दिन हमारे मन का ये भाव हो जाएगा, हमारी प्रार्थनाओं की अलग, हमारे प्रार्थना करने का तरीका अलग हो जाएगा। यही बता रहा है कि हमें रोज की रोटी दे, कल की रोटी मत दे। जब इजरायलियों को मन्ना दिया गया, निर्गमन 16 में अगर आप पढ़ेंगे तो जब इजरायलियों को मन्ना दिया गया तो परमेश्वर ने क्या कहा? मूसा इजरायलियों को बोल कि आज का मन्ना आज ही लें, कल ना लें, कल नहीं लें। लेकिन समस्या क्या है? समस्या हमारे संग क्या है कि हम पहले कल की सोचते हैं, बाद में आज की सोचते हैं। हम सुबह उठते ही कल की सोचते हैं, हम सुबह उठते ही उठते ही कल के लिए प्रार्थना करते हैं। मेरे बच्चों का कल अच्छा रहे, मेरे पति का कल अच्छा रहे, मेरे धंधे का को आशीष दे, फलता जाए। आप कल का सोचते हैं, इसलिए जो आपका विश्वास है वो डगमगाता है, क्योंकि कल का चिंता आपको आज का धन्यवाद देने नहीं देता। जब आप कल की चिंता करते हैं तो आप आज का धन्यवाद देना भूल जाते हैं कि सुबह सुबह परमेश्वर ने आपको उठाया है, अद्भुत नींद दी है, अच्छा आशीष दिया है, अच्छी रात गुजरी है, हम उसका धन्यवाद नहीं देते हैं।
Hello, praise the Lord. कल की जो चिंता है वो आपको आज के धन्यवाद से दूर कर देती है। इसलिए वो कहता है मुझे आज की रोटी दे। हमारी प्रार्थना क्या होनी चाहिए? मुझे आज की रोटी दे, मेरा मन एक सा हो। प्रभु भोज क्या सिखाता हमें? प्रभु भोज सिखाता है एक मन एक दृष्टिकोण। वो रोटी जब हम लेते हैं एक साथ, हमारी रोटियों में कोई चेंजेस होते हैं क्या? किसी को मीठी रोटी, किसी को कड़वी रोटी, ऐसे को होता है? प्रभु भोज एक रोटी एक दाखरस क्यों सिखाता है? ताकि हम सबका मन एक हो, हमारा दृष्टिकोण एक हो। हम जब रोटी लेते हैं हमारा नजरिया एक हो। चर्च आने का हमारा नजरिया एक होना चाहिए। परमेश्वर से मिलना, परमेश्वर की वाणी को सुनना और परमेश्वर की वाणी को समझकर उस पर चलना, हमारा यही मकसद होना चाहिए मेरे भाई मेरी बहन। लेकिन हम कल की चिंता अपने अंदर लिए हुए जब चर्च में आते हैं तो हम उस एकता के साथ, एक मन के संग प्रार्थना नहीं कर पाते। हम आज का धन्यवाद नहीं दे, दे पा रहे हैं, हम कल की चिंता कर रहे हैं। इसीलिए यीशु कहता है मुझे आज की रोटी दे बस। Praise the Lord. क्यों? जो मुझे आज का सुख देगा उसने कल का वादा किया हुआ है। Praise the Lord. मत्ती छह का चौंतीस क्या कहता है? कल की चिंता मत कर, कल की चिंता मत कर, क्योंकि कल जो आने वाला है वो अपनी चिंता अपने आप करेगा। हमें कल की चिंता करने की जरूरत नहीं है। मेरे भाई मेरी बहन, हमको ये जानना, ये समझना जरूरी है कि हम नई सृष्टि में हैं। असंभव को संभव हमारे जीवन में होना मामूली बात है। हम आम इंसान नहीं हैं, हम संसार में नहीं हैं, हम संसार से बाहर हैं। इसलिए मेरी जो सोच है वो भी आम लोगों की तरह नहीं होनी चाहिए। अब मेरे जो सोच है, अब मेरा जो नजरिया है वो अलग होना चाहिए संसार को देखने का, परमेश्वर को देखने का। पहले जब मैं संसार में था तो यस, परमेश्वर से मांगता था, परमेश्वर मुझे कल का भी दे दे, आज का भी दे दे, मुझे ये भी दे दे, मुझे वो भी दे दे, क्योंकि मैं जानता नहीं था मैं किससे मांग रहा हूं। वो देने वाला है कौन? वो देने वाला मुझसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दे दिया मेरे लिए, मुझे पाने के लिए।
इसलिए जब मैं यीशु में आया, जब मैं मसीह बना, जब मैं नई सृष्टि में बना, जब उसकी आत्मा मेरे अंदर आई, तब मेरा मांगना अलग है। नहीं, अब मुझे कल के लिए नहीं मांगना है, मुझे आज के लिए मांग, आज का धन्यवाद देना है। Praise the Lord. आपकी शांति क्यों खो देते हैं आप? आपकी शांति क्यों चली जाती है? क्योंकि आप आज का धन्यवाद नहीं दे रहे हैं। जो आज रोटी देगा वो कल भी देगा। Praise the Lord. क्या लिखा हुआ है? मत्ती छह का चौंतीस, थर्टी फोर, छह का चौंतीस। जो आज का सुख देता है मेरे भाई, इसीलिए वो कह रहा है कि हमें आज की रोटी दे, क्योंकि हमारा परमेश्वर आज का है। उसका नाम क्या है? मैं हूं। उसका नाम क्या है? मैं हूं। मैं था नहीं, मैं हूं। Praise the Lord. इस प्रार्थ देखिए, जब भी हम प्रार्थना करें उसको समझें। क्या लिखा हुआ चौंतीस में? सो कल के लिए चिंता ना कर, क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा। मैं आपको कितनी बार बता चुका हूं ये। कल यानी कि आने वाला कोई है। कल जो आने वाला है वो व्यक्ति है जिसको आदेश परमेश्वर ने दिया है कि वो कल आपके लिए चिंता करेगा। आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है मेरे भाई, हम लोग चुने हुए हैं। आप ये मत भूलिए कि हम उसकी आंखों की पुतली हैं। हम चुने हुए हैं, हमारी चिंता करने वाला कोई है। हमें चिंता नहीं करनी अपनी, हमें आज का धन्यवाद देना है। Praise the Lord. जिस दिन आप ये विश्वास कर लेंगे कि कल जो मेरा आने वाला है उसकी चिंता करने वाला मेरे साथ खड़ा हुआ है और वो सर्वशक्तिमान है, वो सर्वशक्तिमान है, वो रचयिता है जो कल की चिंता करते हुए मेरे साथ खड़ा हुआ है। मुझे तो बस महसूस करना है और उसके प्यार को, वो जो प्यार करता है उसका मुझे उस एहसास को अपने अंदर रखना है धन्यवाद के साथ। इसलिए वो कहता है आज की रोटी मुझे दे। आगे,
और हमारे पापों को क्षमा कर।
और हमारे, अब देखिए ध्यान दीजिए इस वचन को, प्रार्थना हमें क्या सिखाती है? देखिए, प्रार्थना हमें एक वाचा में बंधना सिखाती है। अगर हम वाचा में नहीं अपने जीवन को बांधते हैं, हम परमेश्वर के आशीष को महसूस नहीं कर पाएंगे। पढ़िए बेटा।
और हमारे पापों को क्षमा कर, क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को क्षमा करते हैं।
हाँ, हमारे पापों को क्षमा कर, क्योंकि हम भी अपने हर एक अधिक अपराधी को क्षमा करते हैं। यानी कि पहले हमने क्षमा किया, फिर हम मांग रहे हैं उससे क्षमा। ओ हेलो, ध्यान दीजिए, आप लोग समझ रहे हैं? एक सवाल आपसे, क्या लिखा दोबारा पढ़ो बेटा, जल्दी पढ़ो।
क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को क्षमा करते हैं।
क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को क्षमा करते हैं। कौन है आपका अपराधी? आपका अपराधी कौन है? कौन है आपका अपराधी, बताइए मुझे। लिखा हुआ ना कि हम अपने अपराधी को क्षमा करते हैं। इस टीचिंग को ध्यान से समझिए, आज की टीचिंग को समझने की कोशिश करिए, इधर उधर मत देखिए। आपका अपराधी कौन है? आपका अपराधी कौन है? अपराधी कौन होता है? जिसने आपको कष्ट दिया हो, जिसने आपको दुख दिया हो। Praise the Lord. वही है ना अपराधी आपका। तो कौन है आपका अपराधी? किसको आपने क्षमा किया है या किसको आप क्षमा करने के लिए वो, वो कह रहा है, परमेश्वर कह रहा है। इस एक वचन को समझिए, आपका अपराधी वो है जिसे आप नहीं जानते, जिसकी वजह से आप सताव में हैं, जिसकी वजह से आप बंधन में हैं। ध्यान से समझने की कोशिश करिए। आपके पूर्वजों ने जो पाप किए हैं, उनकी वजह से जो श्राप आपके ऊपर आया है, वो है आपके अपराधी। आपके पिता ने, आपके दादा ने किसी का दिल दुखाया, किसी को धोखा दिया। आपके पिता ने, आपकी मां ने, आपके दादा ने, आपकी दादी ने, और जिस भाई जिस बहन को उन्होंने धोखा दिया, उनका हक छीना, उनको मारा कूटा, उनको दुख दिया, उनको सताया, उन्होंने श्राप दिया कि जिस तरीके से तूने मुझे सताया है, उस तरीके से तेरे बच्चे भी श्रापित हों, तेरे बच्चों को भी दुख मिले। Hallelujah, praise the Lord. अब आपके पिता भी भूल गए, आपके दादा भी भूल गए, और आपको भी नहीं पता। आपको पता है कि किसने आपको श्राप दिया? आपको पता है उसका नाम? नहीं पता। वो श्राप आपके ऊपर आए।
वो है आपका अपराधी। तो आपको क्या करना है? आपको उसके लिए, आपको उसको क्षमा करना है दिल से। और ये कहते हुए कि मेरे पिता ने, मेरे पूर्वजों ने अगर किसी का दिल दुखाया है और जिसकी वजह से मैं सताब में हूं, जिसकी वजह से मेरे बच्चे सताब में हैं, क्योंकि आपके बच्चे आपसे जुड़े हुए हैं, आपका वंश आपसे जुड़ा हुआ है। आप अगर पत्नी हैं और आप किसी की पत्नी हैं, तो आप जब पत्नी बनती हैं तो आप उसके, उससे जुड़ जाती हैं, तो उसकी जो भी विपत्तियां हैं वो आपके संग जुड़ जाएंगी। हेलो, समझ रहे हैं आप? तो क्या कह रहा है ईशु मसीह कि जैसा हम, मैंने, जैसा आपने हमारे अपराधों को क्षमा किया है, हमने भी अपने अपराधी को क्षमा किया है। तो आपको अपने अपराधी को क्षमा करना है, ये प्रार्थना करनी है। Bible कहती है कि जब हम ईशु मसीह में समर्पित होकर आते हैं, जब हम बपतिस्मा लेते हैं, तो पूरी तरीके से आजाद होते हैं और श्रापों से, पापों से मुक्त हो जाते हैं। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन हम क्या पूरी तरह मरते हैं? क्या हम पूरी तरीके से अपने अंदरूनी मनुष्यत्व को सांसारिक रूप से मार देते हैं? आप अभी भी संसार में घूम रहे हैं, आपके अंदर अभी भी संसार की जरूरत है, आप अभी भी संसार को अहमियत देते हैं। नहीं, संसार तो चाहिए, संसार से तो रोटी आ रही है, संसार से रोजी रोटी आ रही है, संसार ही हमें सब कुछ दे रहा है। और यही कमजोरी आपको दुख की ओर लेके जाती है, बंधन की ओर लेके जाती है। मैंने जैसे आपको पहले बताया था कि हमें संसार में रहना तो है, लेकिन संसार का पानी हमारे अंदर ना आए, हमारी नाव में संसार नहीं आना चाहिए ताकि वो डूबे नहीं। तो प्रार्थना का क्या तीसरा हिस्सा क्या है कि मेरे पापों को क्षमा कर, जैसे हम दूसरे अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं। इसलिए आप अपने आप को जांचिए कि क्या आपने अपने अपराधियों को क्षमा कर दिया है। मांगिए। हम कभी-कभी सोचते हैं कि हमारे माँ-बाप बहुत अच्छे हैं, और अच्छे हैं हमारे माँ-बाप। हर आदमी अपने माँ-बाप से बहुत प्यार करता है। हर बच्चा कभी नहीं सोचता कि मेरे माँ-बाप गलत होंगे, मेरे माँ-बाप ने कुछ गलत किया होगा, कभी नहीं सोचता। हर बच्चे को अपने माँ-बाप एक आदर्श के रूप में देखते हैं। वेरी गुड, अच्छी बात है। लेकिन कभी-कभी गलती से हो सकता है आपके माँ-बाप से किसी का दिल, दिल दुखाया हो, कोई गलत काम हुआ हो, और वो बात उन्होंने ना आपकी मम्मी को बताई ना आपको बताई।
लेकिन वो जो श्राप किसी सामने वाले भाई के मुंह से निकला है वो तो काम करेगा। और श्राप कहां पर आता है? वंश के ऊपर। श्राप किस पे आता है? वंश के ऊपर। नूह जो था, जब वो नाव से निकला नोहा, तो उसने दाख की बारी का फल खाया और दाख की बारी का जो फल था उसमें नशा था, वो नशे में हो गया दूत, और उसने अपने कपड़े निकाल दिए। और आपको पता है हाम जो उसका बेटा था, उसने उसको नंगा देखा। उसने दो भाइयों को बताया, दोनों भाई जो थे वो पीछे मुड़ के उन्होंने अपने पिता को कपड़े पहनाए। लेकिन एक बेटे ने, नूह ने श्राप दिया। किसको श्राप दिया? उसके बेटे को। हालेलुया। जल्दी से पढ़िए वचन, उत्पत्ति छह निकालिए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो आपका आपकी जो गलतियां हैं, इसीलिए कभी भी वो गलती मत करिए। अगर आप गलती करते हैं, अगर आप पाप करते हैं, तो आपके बच्चों के ऊपर आएगा वो पाप। आप समझते हैं अरे मैं छूट गया इससे, मैंने झूठ बोला, मैंने धोखा दिया, मैंने परमेश्वर की आज्ञा नहीं, मैं छूट गया। ना, आप नहीं जानते हैं वो चीज आपके बच्चों के ऊपर आएगी। देखिए उत्पत्ति छह, उत्पत्ति छह निकालता हूं मैं आपके लिए, ध्यान दीजिए, ये वचन पढ़ना समझना बहुत जरूरी है। बीस, नौ का बीस, जेनेसिस नाइन ट्वेंटी मैं आपके लिए पढ़ता हूं। तब नूह किसानी करने लगा और उसने दाख की एक बारी लगाई और वो उसकी मदरा पीकर मतवाला हुआ और अपने तंबू के अंदर नंगा हो गया। तब कनान के पिता हाम ने अपने पिता का नंगापन देखा, बाहर जाकर अपने दोनों भाइयों को बताया। पर शेम और येपेत ने वस्त्र लिया और दोनों ने उसे अपने कंधों पर डालकर उल्टे पग चलते हुए अपने पिता के नंगेपन को ढांप दिया। और उनके मुख फिरे हुए थे, इसलिए उन्होंने अपने पिता के नंगेपन को नहीं देखा। जब नूह का नशा उतर गया तब उसने जान लिया कि छोटे पुत्र ने मेरे साथ क्या किया है। अतः उसने कनान, उसने कहा, कनान शापित हो, वो अपने भाइयों के लिए दासों का दास होगा। कनान शापित हो। कनान किसका बेटा था? हाम का। गुनाह किसने किया? हाम ने। नंगा किसे देखा? किसने देखा? हाम ने। लेकिन नूह ने श्राप किसको दिया? कनान को।
ये है नियम है ये। इसलिए आप इस जवानी के नशे में, अपने पैसे के घमंड में आप किसी को दुख देते हैं, आप किसी को सता देते हैं, आप किसी को छीन लेते हैं। आप ताकतवर हैं सर, आप किसी का छीन लेते हैं, आप किसी को धोखा दे देते हैं। याद रखिए, श्राप आपके बच्चों पर आएगा। आपका किया हुआ आपके बच्चे भोगेंगे, लिखा हुआ है, अभी मैंने पढ़ के सुनाया आपको। इसलिए Bible कहती है किसी को भी दुख देने से पहले नो, क्योंकि आप सोचिए आप किसी का बुरा समझ रहे हैं तो कल आपके बच्चे पर होने वाला है। तब आपका बच्चा कहेगा अरे मेरे माँ बाप तो अच्छे थे, हमने अच्छा काम किया, अच्छी पढ़ाई की, अच्छा सब कुछ किया, क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों हमें दुख मिल रहे हैं, क्यों हमें नौकरी नहीं मिल रही, क्यों हमारी शादी में विघ्न आ रहे हैं, क्यों हमारा जिंगा, हम, क्यों, क्यों हमारा जीवन ऐसा हो रहा है? क्योंकि भैया वो जो बंधन है ना, जो श्राप है जो तुम्हारे पिता ने किसी को दिए थे, वो तुम्हारे ऊपर आ रहे हैं। आप इस चीज को समझ नहीं रहे। इसलिए धन्यवाद हम ईशु मसीह में आए। आज से कोई भी हमारे मुख से ऐसी बात ना निकले जो किसी को, किसी को ठेस पहुंचाए। इसलिए लिखा हुआ है अठारह का इक्कीस, नीति वचन अठारह का इक्कीस कि तुम्हारी जबान पर जिंदगी है और मौत है, तुम्हारी जीभ पर। Praise the Lord. इसलिए किसी को श्राप मत दो, क्योंकि आप अगर किसी के लिए बुरा करेंगे तो आपके बच्चों के जीवन में वो बुरी फसल उगेगी। याद रखिए, आप तो अपनी जिंदगी जी लेंगे, लेकिन वो चीज आपके बच्चों पर आएगी। हालेलुया। इसलिए हमें बहुत तरीके से अपने जीवन को जीना है, पवित्रता के साथ। इसलिए वो कहता है कि जैसे आपने मेरे पापों को क्षमा किया, हमें भी अपने अपराधियों को क्षमा करना है। करिए अपने अपराधियों को क्षमा, घुटने टेकिए, उसे कहिए पिता परमेश्वर, हो सक-, हो सकता है मेरे पिता ने, मेरे दादा ने, मेरी माँ ने किसी का दिल दुखाया हो और उनके श्राप मेरे ऊपर, मेरे बच्चों पर आ रहे हैं, प्लीज हमें मिट-, निकाल दीजिए उससे, माफी मांगिए। ये प्रार्थना का तरीका है, ये प्रार्थना करिए, देखिए आपके बंधन आजाद होना शुरू हो जाएंगे।
दिल से मांगिए, रोज मांगिए। Praise the Lord. अगला जल्दी पढ़िए।
और हमें परीक्षा में न ला।
और हमें परीक्षा में मत डाल। Praise the Lord. हम नहीं जानते कल क्या होने वाला है, हम नहीं जानते हम कौन हैं। आप समझते हैं कि आप बहुत बलशाली हैं, लेकिन आप नहीं जानते कि शैतान जानता है कि आप किसमें कमजोर हैं। आपकी कमजोरी शैतान जानता है। इसलिए लिखा, लिखा हुआ है इफिसियों छह का बारह कि हमारा जो मलयुद्ध है वो मांस और लहू से नहीं है, बल्कि आकाश में जो अंधकार की शक्तियां हैं उनसे है। इसलिए हमें सचेत रहना है। इसलिए मैंने आपको बताया कि हम हर पल हर क्षण हम युद्ध में हैं। आप जब घर में हैं, घर से निकलिए, युद्ध में हैं आप। आपको देखने वाला जो अंधकार की शक्तियां हैं वो आपके आसपास हैं, वो आपको गिराने के लिए तैयार हैं, वो आपके मन को बेचैन करने के लिए तैयार हैं, वो आपके मन में लालच लाने के लिए तैयार हैं। वो वाचा का परमेश्वर है। मुझे परीक्षा में मत डाल परमेश्वर। यस, ये वचन क्या बताता है कि हम अपने आप को दीन बनकर, नम्र बनकर, कमजोर बनकर उसके सामने रहे। हालेलुया। कई चर्चेस में आपको बताया जाता होगा कि ना हम शैतान को हरा चुके हैं। वेरी गुड, हम हरा चुके हैं। शैतान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, शैतान हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मैं आपको बोल रहा हूं। लेकिन कब? जब हम मजबूत हों तब, जब हम पूरी तरीके से परिपक्व हों तब। अगर हमारे अंदर अंधकार है ना, तो ईशु मसीह हमारे साथ भी होगा तब भी रोक नहीं पाएगा। शमौन के पास अंधकार आया था, चेलों के अंदर अंधकार आया था, तू बड़ा है, मैं बड़ा हूं, मैं बड़ा हूं, अंधकार आया था। इसलिए शैतान ने कहा गेहूं की तरह पटकने के लिए मांग लिया है। ईशु मसीह ने क्या कहा कि शैतान ने तुम लोगों को गेहूं की तरह पटकने के लिए मांग लिया है। गेहूं को साफ करते हुए देखा कभी आपने? किसान को देखा गेहूं की तरह गेहूं को साफ करते हुए? इस शब्द का मतलब समझते हैं गेहूं की तरह पटकने का मतलब? आपको परीक्षा ऐसे नहीं आएंगी, एक आ गई फिर आ गई दो साल के बाद, नहीं, ठाक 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 ठाक, वो पटकता ही रहेगा आपको। गेहूं की तरह पटकने के लिए आज्ञा मान ली है उसने।
गेहूं कैसे पटका जाता है? वो जो धान का लेते हैं गेहूं निकालने के लिए, एक बार पटका फिर अगली फसल में पटकेंगे नहीं, वो पटकता रहता है, पटकता रहता है। इसलिए आप लोग प्रॉब्लम में आते हैं, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, तीसरी के बाद चौथी, और आप कहते हैं हम तो चर्च जाते हैं। हेलो, हमें परीक्षा में मत डाल। ये वचन हमें क्या बताता है कि हम सही, हम अपने आप को दीन और नम्र समझकर सचेत रहें, सावधान रहें कि हमसे कोई ऐसी गलती ना हो जो शैतान पकड़ ले, हम कोई ऐसा काम ना करें जो शैतान पकड़ ले। Praise the Lord. आप समझ रहे हैं? इसलिए प्रभु क्या कहता है, जब आपके बच्चे होते हैं, बच्चों का वरदान कौन देता है? परमेश्वर। हमें अपने बच्चों के अंदर एक परमेश्वर के भय का बीज बोना है। हमारे बच्चों के अंदर परमेश्वर का भय का बीज होना चाहिए। उड़ाऊ पुत्र की कहानी पता है आपको? उड़ाऊ पुत्र की कहानी सब लोग जानते हैं? लूका पंद्रह का ग्यारह में कि दो बच्चे थे और पिता से छोटा बच्चा लड़कर अपनी जायदाद लेके चला गया और पिता ने नहीं रोका और वो आया। क्या कहा उसने? कि मैंने पिता और परमेश्वर के विरुद्ध पाप किया है। Praise the Lord. और जब वो आया तो पिता इंतजार कर रहा था। जब पिता के पास से वो धन दौलत लेकर गया, क्यों नहीं रोका पिता ने? और पिता को इतना विश्वास क्यों था कि वो आएगा? क्योंकि उस पिता ने अपने बेटे के अंदर परमेश्वर का भय का बीज बो दिया था। वो भय का बीज दो साल के बाद, एक साल के बाद उसके अंदर पनपा कि नहीं, मैंने पाप किया है, मैंने परमेश्वर और अपने पिता के विरुद्ध पाप किया, नहीं मुझे जाना चाहिए। उस भय के बीज ने उसको वापस लेकर आया। हमें अपने बच्चों के अंदर भय का बीज बोना चाहिए। अब संसार का भय नहीं, अपना भय नहीं, परमेश्वर का भय। हम बच्चों को पाल लेते हैं, बस लड़का हो गया लड़की हो गया उत्सव मनाया। उसको बताइए प्रभु कौन है, मैं कुछ भी नहीं हूं, मैं तेरा बाप नहीं हूं, परमेश्वर तेरा पिता है।
आप नहीं जानते मेरे भाई हमें कैसी शिक्षा देनी है, लेकिन वो शिक्षा पहले हमें अपने ऊपर लेनी है। इसलिए वो कहता है कि परीक्षा में ना पड़ने दे। आगे बल, जल्दी बढ़िए।
तब उसने उनसे कहा, तुम में से कौन है कि उसका एक मित्र हो और वह आधी रात को उसके पास जाकर उससे कहे, हे मित्र, मुझे तीन रोटियाँ दे।
हाँ, अब यहां पर वो एक आग्रह की बात बता रहा है कि प्रार्थना में आग्रह होना चाहिए। अब वो यहां पर क्या बता रहा है, किस तरीके से हमें आग्रह करना है। अगर आप एक मनुष्य से आग्रह करेंगे, उसने बताया यहां पर कि वो एक दोस्त के पास जाता है, एक आदमी अपने दोस्त के पास जाता है और कहता है कि मेरे घर में मेहमान आए हैं और मुझे रोटी के तीन, तीन रोटी दे, उनको देनी है। और वो कहता है कि मेरे पास नहीं है, मैं बच्चे सो रहे हैं, अब मैं सो रहा हूं। फिर वो आग्रह करता है, फिर वो आग्रह करता है और जो दोस्त था वो उनको रोटी दे देता है। Praise the Lord, hallelujah. इससे आगे बोलिए, इससे आगे जहां तक मैंने बताया उसके आगे।
क्योंकि एक यात्री में एक यात्री मित्र मेरे पास आया, उसके आगे रखने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है, और वह भीतर से उत्तर दे, मुझे दुख न दे, अब तो द्वार बंद है और मेरे बालक मेरे पास बिछौने पर है, इसलिए मैं उठकर तुझे नहीं दे सकता।
हाँ। हाँ,
मैं तुमसे कहता हूँ, यदि उसका मित्र होने पर भी उसे उठकर न दे, तो भी उसके लज्जा छोड़कर मांगने के कारण उसे जितनी आवश्यकता हो उतनी उठकर देगा।
प्रेज द लॉर्ड। क्यों, क्यों देगा वो मित्र? क्योंकि उसने आग्रह किया है, उसने आग्रह किया है। हम आजकल जो प्रार्थना करते हैं ना, कई लोग, कई बहनें मेरे पास प्रार्थना मुझसे कराती हैं, उसमें होता है कि साहब ऐसा ऐसा होना चाहिए, पास्टर ऐसा ऐसा होना चाहिए, मेरा पति मेरी मुट्ठी में आ जाए ऐसा करिए, मेरे हिसाब से काम करे, बस ऐसा करिए। हम डिक्टेट करते हैं प्रार्थनाओं को। हमारी प्रार्थना में अनुरोध और आग्रह होना चाहिए। यहां क्या बता रहा है? प्रार्थना में आग्रह है। जब एक मनुष्य जिसके पास आप जाते हैं वो आपको आग्रह के द्वारा आपकी इच्छा पूरी कर देता है, तो अगर आप पिता परमेश्वर के पास जाएंगे आग्रह के साथ तो आपकी इच्छा क्यों नहीं पूरी करेगा? हेलो, आग्रह करिए। हम शर्त रखते हैं, परमेश्वर इतने सालों से मैं आपके आपके साथ हूं, इत-, इतने सालों से मैं चर्च आ रहा हूं, इतने सालों से मैं आपको दशांश दे रहा हूं, इतने सालों से मैं परमेश्वर आपको पूछता हूं, क्या मेरी इच्छा पूरी नहीं होगी? नहीं।
हमें दीनता और नम्रता का संग आग्रह के साथ उससे बुलाना है। और अगला वचन क्या कहता है? मैं तुमसे कहता हूं, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। अब तुम्हें मांगना कैसे है, ढूंढना कैसे है और खटखटाना कैसे है, इन तीनों चीजों में आपका आधार होना चाहिए आपका आग्रह, ह्यूमिलिटी, दीनता। Praise the Lord. आप सोचिए, अगर आपका जो मांग रहे हैं वो आपके लिए जरूरी है, बहुत जरूरी है, और वो पिता जानता है, तो क्या वो पूरी नहीं करेगा? करेगा। क्यों नहीं करेगा? और आग्रह क्या होना चाहिए? आग्रह में धीरज होना चाहिए, पेशेंस होना चाहिए। देखिए, मैं आपको सच बता रहा हूं, परमेश्वर ज्यादा आ, उस परमेश्वर जो ज्यादा है, परमेश्वर चाहता क्या है, उसकी चाहत क्या है? आपकी इच्छा पूरी करना उसकी चाहत नहीं है, वो तो कभी भी कर देगा। परमेश्वर की चाहत है आपके स्वभाव को बदलना, कि आपके स्वभाव से उसके पास आ रहे हैं। हालेलुया। भजन संहिता चालीस का एक क्या कहता है? मैं धीरज के संग उसकी प्रार्थना, उसकी उपासना करता रहा, उसकी प्रतीक्षा करता रहा, और उसने धैर्य से, उसने सिंहासन से खड़े होकर मेरी प्रार्थना सुनी। Praise the Lord. कैसे प्रार्थना करता रहा? धीरज के साथ, धैर्य के साथ, आग्रह के साथ। पिता जरूरत है मुझे, पिता जरूरत है मुझे। देगा परमेश्वर, वो देने ही वाला है। लेकिन हम जब आग्रह करते हैं और जब हम दीन होते हैं, जब हम धीरज रखते हैं, तो परमेश्वर हमारे स्वभाव को बढ़ा रहा है। सबसे जरूरी है कि परमेश्वर चाहता है कि हम उसके जैसे बन जाएं, हम सिद्ध बन जाएं, और कुछ नहीं चाहता है। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। किस तरीके से आप मांग रहे हैं? ढूंढो। किसे ढूंढ रहे हैं आप? किसे ढूंढ रहे हैं? प्रार्थना में ढूंढ किसे रहे हैं? परमेश्वर, परमेश्वर के अनुग्रह को ढूंढ रहे हैं। Praise the Lord. आपने परमेश्वर के अनुग्रह को कभी अपने जीवन में सिद्ध किया है, स्थिर किया है? उसके अनुग्रह को जाना है? वो रोज आपको देता है, वो रोज आपके जीवन में चमत्कार करता है। कभी आपने महसूस किया है? कभी आपने महसूस किया है? उस छोटे छोटे चमत्कारों को हमें अपने जीवन में रोज महसूस करना है।
Praise the Lord. आपके चलने की शक्ति नहीं है, कलीसिया आने की शक्ति नहीं है, लेकिन जब आप हिम्मत करते हैं आप कलीसिया पहुंच जाते हैं। ये उसका चमत्कार है। Praise the Lord. हमें रोज उसके चमत्कारों को, रोज उसकी उपस्थिति को अपने जीवन में महसूस करना है कि यस यस, मेरा पिता आज काम कर रहा है, मेरे पिता ने आज काम किया, मेरे पिता ने आज मुझे ये दिया, मेरे पिता ने आज मेरी ये इच्छा पूरी की। महसूस करिए, चाहे दो पैसे का फायदा हो। आप नहीं जानते हैं, जिस दिन आप छोटे छोटे चमत्कारों को, छोटे छोटे उसकी आशीषों को अपने जीवन में बहुतायत से देखना शुरू कर देंगे ना, आपका जीवन बदल जाएगा, आपका जीवन बदल जाएगा। महसूस करिए कि वो आपको आशीष दे रहा है। Praise the Lord, hallelujah. इसलिए वो कहता है, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो मांगता है उसे मिलता है। किसको मिलता है? जो मांगता है। जो मांगता है उसे मिलता है, जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा। अब वो ग्यारहवें वचन में बताता है, तुम में से कौन ऐसा पिता होगा कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, मछली मांगे तो मछली के बदले सांप दे, या अंडा मांगे तो बिच्छू दे। कोई होगा? Praise the Lord. कभी आपने अपने बच्चों को दिया? उसने अगर टॉफी मांगी आपने पत्थर दिया? उसने चॉकलेट मांगी आपने पत्थर दिया? हो सकता है चॉकलेट के पैसे ना हो तो आप बोल दें अभी नहीं, बाद में दूंगा, लेकिन दूंगा चॉकलेट ही। ऐसा तो नहीं किया ना कि पत्थर दे दिया। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि मेरा बच्चा है। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। यीशु क्या बता रहा है? वो बच्चा जब आपसे मांगता है तो आपको क्या समझता है? वो क्या समझता है वो आपको? पिता। अगर उसके मन में ये आए, पापा मुझे चॉकलेट दो, और फिर मन में अरे यार ये नहीं देंगे तो दूसरे पापा भाई अपने पापा उनसे मांग लिया, अरे पड़ोसी से मांग लिया, पड़ोसी दे दो। वो आपको ही पिता मानता है। आमीन। हम दस जगह हमारी नजर घूमती हैं, हमारे दस बाप हैं, दस दरवाजे हैं, कौन सा खोलेगा वो? कौन सा खोलना चाहते हैं आप?
वो दे सकता है, उसके हाथ छोटे नहीं है। यशायाह उन, उनसठ का एक और दो आप पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा, 59 उसके हाथ छोटे नहीं है, वो बहरा नहीं है, वो देख सकता है, वो आपकी हर जरूरत पूरी कर सकता है। लेकिन क्यों नहीं दे रहा है वो? जब एक मनुष्य अपने बच्चे की जिद पूरी कर सकता है, इच्छा पूरी कर सकता है, तो क्यों नहीं दे रहा है? अब देखिए बारहवां क्या वचन कहता, तेरहवां आता है, जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तुएं देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गीय पिता उनको जो उससे मांगते हैं पवित्र आत्मा क्यों ना देगा। अब इस बात को समझिए, पवित्र आत्मा क्यों ना देगा? क्योंकि आप मांग क्या रहे हैं? आप मांग क्या रहे हैं? हेलो, आप मांग क्या रहे हैं? आप मांग रहे हैं कि आज मेरी नौकरी दस हजार की है, बीस हजार हो जाए। Praise the Lord. आप मांग क्या रहे हैं? आज मेरे कर्जों से मुक्ति हो जाए। आज मांग क्या रहे हैं कि मेरी बेटी की शादी हो जाए। आप मांग क्या रहे हैं कि मेरे पति का इलाज हो जाए। आप मांग ही नहीं रहे हैं कि परमेश्वर अपनी आत्मा के द्वारा मुझे सिद्ध कर दे, मुझे अपनी आत्मा के द्वारा पूरा पूरा परमेश्वर अपनी स्वरूप में लेकर आ जा, मेरे में से ये लालच निकल जाए, स्वार्थ निकल जाए प्रभु। क्योंकि आप लोग क्या समझते हैं, और ये, ये मांगने से क्या होगा? मेरे भाई यही मांगने से होगा। वो चीजें जो आप मांग रहे हैं वो तो वो देगा ही। उसको पता है आपकी भूख, उसको पता है आपको नौकरी चाहिए। अभी भी जो आपको नौकरी दी है वो परमेश्वर नहीं दी है। वो तो जानता है आपको क्या चाहिए। आपको कला, आ, आपको आ, आ, क्या आ, आ, वो जो काम आता है, किसी को ब्यूटिशियन का काम आता है, किसने सिखाया? अपनी बुद्धि से छीन लिया, सीख लिया आपने? परमेश्वर ने। हर एक किसी, हर एक को क्यों नहीं आता? आपको कंप्यूटर, आपको कंप्यूटर काम आता है, मान लीजिए, ध्यान दीजिए, आपको कंप्यूटर का काम होता है, किसने आपको वो ज्ञान दिया? Praise the Lord. आप बिल्डिंग बनाते हैं, किसने आपको वो रास्ते दिखाए? किसने लोगों से मिलवाया आपको? किसने मिलवाया? परमेश्वर ने। अरे वो चीजें तो वो आपको देगा ही, लेकिन वो चाहता है कि तू सिद्ध होकर मेरे पास आ। इसलिए वो कहता है कि पवित्र आत्मा मांग, उसके स्वभाव के अनुसार मैं चलूं।
Praise the Lord. हम इस, हम इस चीज को अहमियत नहीं देते। अरे यार, मेरे अंदर से लालच निकल जाए, स्वार्थ निकल जाए, नफरत निकल जाए, इससे क्या होगा यार, मेरी रोटी थोड़ी मुझे मिल जाएगी। मेरे भाई, जिस दिन आपके अंदर से लालच निकल गया, स्वार्थ निकल गया, धोखा निकल गया, व्यभिचार निकल गया, वो मन्ना आपके जीवन में आएगा। आप उस मन्ने का स्वाद समझ जाएंगे। चालीस साल तक जो इजरायली थे उनको मन्ना मिलता रहा, लेकिन उस मन्ने के स्वाद को नहीं समझ पाए। इसलिए वो कहते हैं कि मन्ना ये निकम्मी चीज है। क्या लिखा हुआ? गिनती इक्कीस का चार पढ़िए बेटा, चार और पांच। गिनती नंबर्स इक्कीस, इक्कीस का चार और पांच। फिर उन्होंने होर पहाड़ से कूच करके लाल समुद्र का मार्ग लिया कि एदोम देश से बाहर बाहर घूमकर जाएं, और लोगों का मन मार्ग के कारण बहुत व्याकुल हो गया। यात्रा करते हुए बहुत व्याकुल हो गया। आप देखिए, ध्यान से, ध्यान से समझने की कोशिश करिए। इसलिए वो चाहता है कि आपके मन में दीनता है, नम्रता है। प्रेज़ the Lord. ध्यान दीजिए मेरी तरफ देखिए। इजरायलियों को परमेश्वर दासत्व के देश से निकाल कर ले आया, मन्ना खिला रहा है, चट्टान से पानी पिला रहा है, उनको आजादी की जिंदगी दी, अपने दर्शन कराए कि मैं कौन हूं बताया। और ये लोग क्या कह रहे हैं, यात्रा करने से उनका जो है मन अशांत हो गया। पढ़िए बेटा, आप पढ़िए, जल्दी से पढ़िए, जल्दी।
इसलिए वे परमेश्वर के विरुद्ध बातें करने लगे और,
नहीं नहीं, चौथा पढ़ो, चौथे का लास्ट। चौथे
और लोगों का मन मार्ग के कारण बहुत व्याकुल हो गया।
बहुत व्याकुल हो गया यात्रा के कारण। यात्रा के कारण क्यों व्याकुल हो गया? यात्रा के कारण क्यों अशांत हो गया यात्रा के कारण? क्योंकि जो वो यात्रा कर रहे थे उनमें उनका उद्देश्य नहीं था, वो उद्देश्य बिना उद्देश्य के यात्रा कर रहे थे। अगर उनके मन में उद्देश्य होता कि नहीं मुझे कनान देश जाना है, उस प्रॉमिसिंग लैंड में जाना जहां मेरा पिता मुझे लेके जाना चाहता है, यस, वो कभी नहीं थकते, वो कभी नहीं थकते। आप चर्च आते हो क्यों थक जाते हैं? आप चर्च लेट क्यों आते हैं? क्योंकि आपका नजरिया अलग है। आप चर्च में कुछ पाने आए हैं, आपका ध्येय नहीं है, लक्ष्य यीशु नहीं है। Praise the Lord. मेरा अगर लक्ष्य यीशु है, मेरी आशा यीशु है, यीशु के आने तक मुझे परमेश्वर का बने रहना है हमेशा। हालेलुया। यीशु का बने रहना है, वो आना है, वो आएगा और मुझे लेकर जाएगा, मेरा ये लक्ष्य है।
जिस दिन मेरा उद्देश्य है, ये उद्देश्य मेरे मन में जीवित रहेगा ना, मैं थकूंगा नहीं। कोई भी विपत्ति आएगी मैं डरूंगा नहीं, कुछ भी होगा मेरा यीशु। मेरा लक्ष्य क्या है? यीशु। मेरा लक्ष्य घर नहीं है, मेरा लक्ष्य नौकरी नहीं है, मेरा लक्ष्य धंधा नहीं है। आप क्यों थक जाते हैं? क्योंकि आपका लक्ष्य यीशु नहीं है। उनका लक्ष्य परमेश्वर नहीं था, उनका लक्ष्य कनान देश नहीं था, इसलिए वो थक गए, इसलिए अशांत हो गए। कई आते हैं हजारों साल से, 20 साल से, 15 साल से बैठे हुए चर्च में आ गए, अब चर्च जा रहे हैं 15 साल हो गए, कुछ हुआ ही नहीं। अरे हुआ नहीं, आपको अनंत काल का जीवन मिल गया है, आपको ईशु मसीह का नाम मिल गया है, आप वहां जाने के लिए योग्य बन गए हैं, इससे बड़ा और क्या बात है? आमीन। इससे बड़ा खजाना क्या है? ये दौलत ये तो यहीं रह जाएगी, ये शरीर ये तो यहीं रह जाएगा, लेकिन यात्रा में अशांत कौन हो जाता है? जो यात्रा के वैल्यू को नहीं समझता है, जो उद्देश्य को नहीं समझता है कि मुझे जा कहाँ रहा हूं। धूप है तो चलेगा, लेकिन मेरी मंजिल तो यीशु है। खड्डे हैं तो चलेगा, लेकिन मेरी मंजिल तो यीशु है। Praise the Lord, hallelujah. आपकी मंजिल क्या है? आपका ध्येय क्या है? आपका नजरिया क्या है? ये बहुत, और यही चाहता है परमेश्वर बनाना, इसलिए वो कहता है मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। लेकिन आप क्या मांगते हैं? हमें मांगना मेरे भाई कि हमारे अंदर और सब्र आए। जब भी परीक्षा आए तो हम आनंद से भर जाएं, जब भी संकट आए तो हमारा आनंद कम ना हो, हम धीरजवंत होकर तेरी स्तुति तेरी आराधना करते रहें, क्योंकि हमारे हर संकट को निकालने वाला, हमें हर संकट से दूर करने वाला तू जीवित परमेश्वर हमारे साथ है। हमें तो सिर्फ एक ही ध्येय है कि हमें तुझसे मिलना है और अपने आप को बचाकर उस योग्य बनाकर हम तेरे बने रहें। हालेलुया। मेरे भाई, यही है प्रार्थना जो ईशु मसीह ने सिखाई है, जो हमें रोज करनी है, रोज करनी है हमें प्रार्थना इसी तरीके से। अगर हम इस तरीके से प्रार्थना नहीं करते मेरे भाई, कुछ आपको हासिल होने वाला नहीं है। आज आप कलीसिया आ रहे हैं, हो सकता है 2 साल के बाद ना आए आप, हो सकता है। ये आपकी बात नहीं, मैं बड़े बड़ों की बात बोल रहा हूं, क्योंकि आपका उद्देश्य प्रभु नहीं है, आपका उद्देश्य आपकी बीमारी है, आपका उद्देश्य आपके लिए पैसा है, आपका उद्देश्य आपका कर्ज है, आपका उद्देश्य आपका बच्चे हैं।
मेरा उद्देश्य मेरा यीशु है। Praise the Lord. पानी पे चलती हुई नाव, पतरस और ग्यारह लोग हिल गए, तूफान आया, लहरें उठ रही हैं, हवाएं चल रही हैं, वो हिल गए। ईशु मसीह जो सो रहा था, गुरु उठो, हमें बचाओ, क्योंकि हम मरे जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपना उद्देश्य भूल गए थे। उनका उद्देश्य क्या होना चाहिए कि हमें उस पार यीशु के साथ जाना है। जिस दिन आपका यह उद्देश्य होगा कि मुझे उस पार ईशु मसीह के साथ जाना है, ये तूफान, ये लहरें, ये कुछ भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हमारा उद्देश्य यीशु है। इसलिए जब हमारा उद्देश्य यीशु है, तब परमेश्वर कहता है कि हम यीशु में बने रहें और यीशु के योग्य बने। कोई ऐसा सोच भी हमारे अंदर नहीं आए जो हमें गलत साबित करे। Praise the Lord. मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। कितनों को आशीष मिली है? मैं सच कह रहा हूं मेरे भाई, आशीष अगर आपको मिली है तो आपके जीवन में परिवर्तन आना चाहिए। अगर आपके आत्मिक जीवन में परिवर्तन नहीं आता है तो माफी चाहूंगा मैं, हाथ मत उठाइए। इस वचन को अगर आप लेकर अपने जीवन को नहीं बदल सकते हैं तो मैं माफी चाहूंगा, क्योंकि मैं चाहता हूं, मेरी इच्छा है जब यीशु आए तो मेरा पूरा कलीसिया हम साथ में जाए। मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत करता हूं, मैं आप लोगों के लिए बहुत प्रार्थना करता हूं, लेकिन मेरी प्रार्थना से कुछ नहीं होता अगर आप उस तरीके से नहीं चलते हैं। अगर आप उसके अनुसार नहीं चलेंगे, आपको कुछ, मैं प्रार्थना कर सकता हूं, हालेलुया। जैसे अभी हम प्रार्थना करेंगे चंगाई के लिए, किनको चंगाई मिलेगी? जो मेरी प्रार्थना के साथ विश्वास के संग एक हो जाएंगे, आपको चंगाई मिलेगी। Praise the Lord. जिस विश्वास के संग मैं प्रार्थना करूंगा, उसी विश्वास के संग आपको प्रार्थना को लेना है। जरूरी नहीं कि मैं आपका हाथ रखूं तभी आपको मिलेगी। नो, यीशु के नाम में चंगाई है। जिस ईशु मसीह के नाम को विश्वास के संग मैंने लिया और जिस ईशु मसीह के नाम से मैंने विश्वास के संग प्रार्थना किया, उसी विश्वास के संग आप ईशु मसीह के नाम से उस प्रार्थना को ग्रहण करिए, आपको चंगाई मिलेगी।
यस, वो दे चुका है चंगाई। 2000 साल पहले वो कोड़े खाकर हमको चंगा कर चुका है। हमें अब रिसीव करना है विश्वास के संग उस चंगाई को, कोई मुश्किल नहीं है। Praise the Lord. आज का वचन अच्छा लगा? प्रभु आपको आशीष दे। God bless you. Hallelujah.